कि नमस्कार मैं सुबास पिष्णोई आप सभी बाईयों का आपके अपने यूटूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन मोस्ट वेलकम स्वागत करता हूं तो आज मैं आपके लिए लेके हूं मक्य का अचार यानि कि साइलेज जो कि हमारे लिए बहुत जुरूरी है तो आज जो भी बाई इस वीडियो पहली बार हैं वह प्लीज मारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिएगे गheidिंटी के निशान को जरूर दबाएं जिससे हर नई वीडियो आप तक जल्षे-जल पहुंचें और आज की वीडियो आभ स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो साइलेज की जो की हमें कैसे मिले कहां से मिले यह सारी डेटेल आपको वीडियो में दि अंदर है यह private company है जो कि silage को से फैकिंग करके हमारे गर तक पहुंचाती है तो हमारे घर तक कैसे पहुंचे इसके लिए उपर card जो लगाए उस पर भी number है तो आप कुल्दीब सिंग जी से हैं जो sales area sales manager है इन से आप बात कर सकते हैं कुल्दीव सिंग जी डवल नाइन 15806286 9478610214 तो यह इनका फोन नमबर है और यह कैसी पेकिंग करते हैं यह आपको फोटो में दिख रही है और यह इनका विजटिंग कार्ड है इस पर पूरा एडर्स बगेरा लिखा हुआ है तो यह अच्छा में मक्का पेदा कर और उसको बाद उसकी कटिंग करके इस साइलेज जैसे हमारा चरह काड़ते हैं साइल कुसको काटके और इसको प्लास्टिक में पैकिंग करके हमारे घर तक पहुंचाते हैं तो यह कैसा मक्का होता है यह देख सकते हैं इसमें मक्की के टुकड़े भी दिख रहे हैं आपको तो यह कम से कम डेड़ साल सोड़ा से ठारा मिनित है बिल्कुल सेफ बिल्कुल अच्छी तरीके से रहता है और आप जब भी इसको पैकिंग खोलें तो उसके बाद 8 से 10 दिन तक इसको आपको खत्म करना होता है तो इनका जो रेट है वह जो चोटी पैकिंग है वो पांच रुपए के जी यह दिए पांच सो रुपए प्रती कुवंटल और जो बड़ी थोड़ी पैकिंग है 5 कुवंटल हैं उससे ज्यादा क वह साड़े चार रुपए हैं कि साड़े 400 रुपए प्रती कोटल के इसाब से ये सेल करें बाकी आप इनसे कॉंटेक्ट करके इनसे कंफर्म कर सकते हैं और जो ट्रांसपोर्ट चार्ज़स हैं वो अलग से तो आप देख सकते हैं बाई साब होम डिलिवरी करवाते हैं जिससे हमें कहीं भी हरा चारह कर लेकर जाने की जुरूर थे निए और इसमें जो पोशक तत्ताव होता है वो हरे चारह सभी जादा होता है क्यूंकि इस साब बनाया होता है हरा चारा उनकी खुद की खेती है तो एक साथ हरा बीज लेते हैं लेकिन हमारा जो छोटा डेरी फार्मर है वह ज्जादा खेती में हरा जमीन में हराबो नहीं सकता हुए फिर उसको रोज लाने तो आया रपे के लगबग आप रोज जैसे दस एनिमल हैं दस किलो एकड़ सो किलो हुआ तो पांच सो रपे हुआ तो इससे फैंट भी जाद आएगी जानवर में जो एनिमल से हमरें उनकी शाइनिंग भी बहुत जाद आएगी और दूद में फैंट के साथ बोड़ी फैंट इसी हो जाता है आप बड़े डैरी फार्म भी देखते हों या फोरन की वीडियो में देखते होगे वहां अक्सर सैले जादा डाला जाता है इसलिए पसुद जादा मोटे होते पंजाब साइड में हमारे जो डेरी फारम है वहां अक्सर मक्के का अचार इसको बोलते हैं यह बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है इसलिए वहां के पसुछ ज़्यादा मोटे और तकडे होते तो आप सभी बाईयों के लिए बहुत से बाईयों में फोन करके पूछते हैं भी कहीं साइलेज मिल सकते हैं तो यह साइलेज का एडरस पूरा इस पर दिया हुआ है बाई का नंबर है आप जो छोटे डेरी फार्मर है वो जिनके कम लागत है आप दो तीन चार आदमें मिलके मगवा सकते हैं जिसको जितनी क्वांटिटी चाहिए फिर सबसे बड़ा वेनिफिट इसका विसको किसी भी स्टोरेज करने की जूरत नहीं जैसे आप किसी होल के अंदर या बड़ा गोदाम जैसे में बूसा या फीड वगरा कितरीत करने के लिए चाहिए वो कोई दिक्कत है वेसी कर दीजिए वेसी पेकिंग आप इनसे मगवा सकते हैं और कहीं भी जादा शेड में बगएर जूरतनी बार खुले में पढ़ा रहें दो एक डेड़ साल तक पढ़ा रहें दो कोई दिक्कत नहीं तो यह सबसे बड़ा बेनिफिट है जिनकी जगां की समस्था है यहां हरा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो कि हर डेरी किसान तक साइलेज के बारे में पहुंचे और इस पर हम भी कोशिश करेंगे एक और नई वीडियो बहुत अच्छी आपको बना के दिखाई जाए जिससे आप सभी बाई साइलेज आप सभी बाईयों के घर गर्द तक स जय बारत